श्रद्धा मर्डर केस के आरोपी आफ्ताप पुने वाला को 13 दिनों की नियाई की हिरासत में भेज़ दिया गया है आफ्ताप को तिहार जेल में रखा गया है जेल में आफ्ताप पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है आफ्ताब पर नजर रखने के लिए तिहार जेल में प्रशाशन ने खास इंतिजाम किये हैं क्या है पूरा मामला दिखाते हैं इस रिपोर्ट में श्रधा की कातिल आफताब अमीन पूनावाला का नया पता दिल्ली की तिहार जेल है पुलिस रिमांड खत्मोने के बाद आफताब को तिहार के जेल नंबर चार में रखा जाएगा शनिवार को सुबह 10 बजे आफताब को मेडिकल टेस्ट के लिए दिल्ली के अमबेडिकर अस्पताल ले जाये गया इसके बाद पुलिस दोपह धाई बजे एक बार फिर आफताब को लेकर अमबेडिकर अस्पताल पहुँची जहां एक कमरे में स्पेशल कोर्ट लगाई गई और वहीं पर आफताब की पेशी करवाई गई कोर्ट ने आफताब को 13 दिनों की न्याई खिरासत में भेजने का आदेश दिया दरसल दिल्ली पुलिस चाहती थी कि आफताब के मामले में अमबेडिकर अस्पताल में ही कोर्ट लगाई जाए और वहीं पर सुनवाई की जाए ये अपने घर में जो दो एक्स्ट्रा बिड्रूम है उसमें होमस्टे बिजनस करके महीने का साथ हज़ार कमा रहे हैं आपको भी ये करना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए तिहाड की जेल नंबर 4 में आफताब को रखा गया है आफताब पर CCTV से नजर रखी जाएगी 24 घंटे आफताब की निग्रानी की जाएगी आफताब के सेल से बाहर निकलने पर भी पाबंदी रहेगी आफताप को इधर उधर जाने की इजाज़त नहीं होगी उसे बाकी क्यादियों से अलग रखा जाएगा हाला कि आफताप की सेल में कुछ और क्यादी भी होंगे इससे पहले गुरुवार और शुकुरुवार को लगातार दो दिन आफताप का पॉलिग्राफ टेस्ट किया गया इन दो दिनों में आफताप से करीब 19 घंटे तक सवाल जवाब किये गए पॉलिग्राफ टेस्ट में आफताब से किये गए सवालों में हत्या से लेकर श्रफ के टुकडों को ठिकाने लगाने और सबूतों को मिटाने की बात शामिल थी श्रधा मडर मिस्ट्री में लगातार नए खुलासे हो रहे हैं लेकिन केस की गुथी उलचती ही जा रही है पुलिस की पूछताच में भले ही आरोपी आफताब ने अपना गुनाह कुबूल कर लिया है लेकिन अभी कई ऐसे सवाल हैं जो अनसुलजे हैं इन सवालों का जवाब तलाशना पुलिस के लिए टेड़ी खीर साबित हो रहा है दिल्ली पुलिस के हाथ अभी तक पर्यात संख्या में ठोस सबूत नहीं लगे हैं जिन से कोर्ट में आफताब का दोश सिध्ध हो सके दिल्ली से नीरज गौड के साथ ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया शद्धा मडर केस की गुथी सुलजाने के लिए दिल्ली पुलिस ने 80 चूटी का जोर लगा दिया है तो वही दूसी तरफ आफताब आमिन पुने वाला ने भी अपने ब्रेन गेम में पुलिस को उलजाय रखा है पहले आफताब का पोलिग्राफी टेस्ट हुआ अब बारी नार्को टेक्स की है माना ज़ा रहा है कि सुमवार को आफताब का नार्को टेस्ट शुरू हो सकता है दिल्ली पुलिस ने इस टेस्ट की तैयारी शनिवार से ही शुरू कर दी है दिल्ली की महरौली में लिविन पार्ठर की हत्या कर उसके शब के 35 टुकड़े करने वाले आफताब की खुनी साज़िष का कच्चा-चिठः जल्द खुल सकता है सुमवार को आफताब का नार्को टेस्ट किया जा सकता है आफताव के नार्को टेस्ट की प्रक्रिया शुरू हो गई है और संभवता कल होने वाले नार्को टेस्ट में उमीद की जा रही है कि आफताव शद्धमडर केस के तमाम राज उगल देगा नार्को टेस्ट को लेकर पुलिस ने भी तैयारी कर ली है दिल्ली पुलिस सूतरों के मुताबिक आरोपी अफताव का नार्को टेस्ट सोंबार को दिल्ली के अंबेटकर अस्पताल में हो सकता है नार्को टेस्ट के दुरान FSL टीम के लावा दिल्ली पुलिस के अधिकारी और केस का आयो मौजूत रहेगा तै प्रक्रिया के तहट किसी भी व्यक्तिका नार्को टेस्ट करने से पहले कुछ जरूरी मेडिकल टेस्ट करवाए जाते हैं इसलिए आफताव के नार्को टेस्ट की प्रक्रिया शनिवार से ही शुरू हो चुकी है दिल्ली पुलिस ने आफताफ के प्री नार्को मेडिकल टेस्ट कराए हैं रोहीडी के अमबेडिकर अस्पताल में प्री नार्को टेस्ट हुए जहां आफताफ का ECG किया गया इसके साथ साथ आफताफ का ब्लेड प्रेशर भी जाचा गया वहीं कुछ होर जरूरी बॉडी चेकप भी किये गए इस बीच दिल्ली पुलिस की टीम ने अब तक 20 लोगों के बयान दर्च किये हैं इन बयानों को चार्जशीट में भी शामिल किया जाएगा दिल्ली पुलिस शद्धा के दोस्तों के बयान को कोट केस सामने रखेगी इसी के साथ ही आरोपी अफताफ के मातापिता से जो पूछताच हुई है उसको भी चार्शीट में शामिल करेगी ताकि वो इस पूरी घटना को सबूत के तोर पर आरोपी अफताफ के खिलाफ कोट में इस्तमाल कर सके जाहिरे शद्धा मडर केस को सुझाने के लिए अब दिल्ली पुलिस की उमीद पॉलिग्राफ टेस्ट के बाद नार्को टेस्ट पर भीटी की है लेहाजा पुलिस ने आफताफ के नार्को टेस्ट के लिए सवालों की लंबी लिस्ट तयार कर ली है दिल्ली से नीरज गौड के साथ ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया ये अपने घर में जो दो एक्स्ट्रा बिड्रूम है उसमें होमस्टे बिजनस करके महीने का साथ हज़ार कमा रहे हैं आपको भी ये करना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए